आज हम Rice bag से बनाने जा रहे हैं पैंट शर्ट रखने के लिए एक bag, स्टोरेज बैग। तो इसमें हमने लिया है Rice bag और जो पुराने कुछ कपड़े हैं उसको। तो यहाँ पे मैं पुराने कपड़ों को डेढ़ इंच में काट रही हूँ और अभी इसको इस तरह से आप डेढ़ इंच में काट लेना और उसके बाद जो Rice bag रहेगा उसमें एक ऐसे सिलाई, एक सिलाई लगा देना है, फिर दूसरे पीस को लेकर उसके ऊपर रख के फिर उसको पलट देना है। इसी तरह से सारे पीस जो हैं उसको मैं जोड़ ली हूँ। तो अभी इसका जो लंबाई है वो थर्टी एट इंच है, अड़तीस इंच है और इसकी चौड़ाई हम रखेंगे बारह इंच में। और अभी दो पीस और एक्स्ट्रा हमें चाहिए तो इसकी चौड़ाई होगी साढ़े ग्यारह इंच और इसकी लंबाई होगी सोलह इंच। ये हमें दो पीस में चाहिए तो दोनों पीस में भी मैं कपड़ा जो है उसको जोड़ रही हूँ। और अभी इस तरह से रस्सी बनाने के लिए हम एक पीस लेंगे तो ये है उन्नीस इंच की, नाइनटीन इंच। इसको हम दो हिस्से में काट लेंगे तो ये हमारा दो हैंडल साइड में लगाने के लिए हो जाएगा। आप चाहे तो इसमें भी कपड़ा जोड़ सकते हैं। और उसके बाद जो सोलह इंच का जो है उसमें हम उसको हम लेंगे तो यहाँ पे साइड से हम पाँच इंच में एक निशान लगाती हूँ और उसके बाद ऊपर से साढ़े तीन इंच में निशान लगाना है। और सेम दूसरे साइड में भी हमें वैसे ही करना है, साइड से पाँच इंच और ऊपर से साढ़े तीन इंच। और जो ये निशान है यहाँ से हम हैंडल जो है रस्सी उसको लगाएंगे। ये देखिए इसके जो निशान है उसके बीचों बीच में रखना है और सिलाई कर देना है। और दूसरे साइड से भी हम आधा इंच एक इंच तक सिलाई कर देंगे। तो ये एक साइड हमारा हो गया है। अभी सेम दूसरे साइड में भी हमें उसे ही करना है। तो ये देखिए ये बहुत ही मजबूत हो गया है और इसे इस तरह से हम पकड़ेंगे जब bag तैयार हो जाएगा तो। और अभी ये जो लंबा पीस है इसमें हम निशान लगाएंगे तो इसको बीचों बीच से फोल्ड कर देना है एक बार और बीच से निशान लगा लेना है इसके बीचों बीच साइड से। और अभी यहाँ से हम दो इंच पे एक निशान लगाएंगे बीच से साइड की ओर और, और ऊपर से नीचे की ओर नौ इंच में निशान लगाना है। और यहाँ से भी दो इंच करके एक बॉक्स जैसे बना लेना है हमें। और अभी इस जो हमने निशान लगाए हैं इस पीस को हमें काट के निकाल देना है।
और अभी हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग लगाने के लिए किसी भी कपड़े को ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ली हूँ पुराना कपड़ा अस्तर। इसको इस तरह से हम जो आ, कपड़ा है उस साइड हम रखेंगे और पीछे के साइड से हम इसके तीनों साइड में एक निशान एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दिए हैं। अब इसको सीधा करते हुए जो नीचे अंदर के साइड जो कपड़ा है उसे हम काट के निकाल देंगे। और अभी इसके जो कोने कोने है, कोना साइड है, इसमें हम एक छोटा सा टक्स जैसे लगा देंगे, काट देंगे छोटा सा, और बीच बीच में आप इसको थोड़ा थोड़ा काट लेंगे ताकि ये अच्छे से पलट जाए। अभी इसको सीधा करते हुए हम ये पीस को साइड से जितना एक्स्ट्रा है उसको हम काट देंगे, क्योंकि इसे हमें फोल्ड करके भी सिलाई करना है। तो एक डेढ़ इंच के बराबर रखना है और उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे काट के निकाल लेना है। और अभी हम इसे पीछे के साइड फोल्ड कर देंगे और ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे तो ये अच्छे से बैठ जाएगा। ये देखिए हमने ऊपर से एक सिलाई लगा दी है और दूर में पीछे की साइड जो कपड़ा बचा था उसे भी फोल्ड करके हमने एक सिलाई लगा दिया है। और अभी देखिए यहाँ इसको पकड़ते हुए हम इसके बीचों बीच ले जाएंगे, बीचों बीच में एक निशान लगा देना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको काट दे रहे हैं, निशान लगा रहे हैं। सेम दूसरे साइड में भी वैसे ही करना है। तो ये हमारा हो गया बीच का हिस्सा। और अभी ये जो हैंडल हमने लगाए थे इस पट्टी को लेना है और जिस साइड हैंडल है उस साइड नहीं, उसके नीचे की साइड हमें इस तरह से बीच में फोल्ड करते हुए यहाँ पर भी हमें एक निशान लगा देना है। अभी इस निशान को मिलाते हुए हम सिलाई करेंगे। तो देखिए एक सिलाई ऐसी लगा देंगे और जो दूसरा पीस है उसे दूसरे साइड में हम सिलाई कर देंगे। इसको भी सेम वैसे ही करना है। तो ये हमने अभी सिलाई लगा दिए हैं। और उसके बाद ये देखिए जो कोना साइड है यहाँ से पकड़ते हुए हम ऊपर के साइड में सिलाई कर देंगे। इस तरह से एक सिलाई लगा देंगे और फिर इस साइड को पकड़ते हुए एक सिलाई लगा देंगे। अभी इसके चारों साइड में इस तरह से सिलाई लगा देंगे तो ये एक बॉक्स जैसे बन जाएगा।
तो अभी हमने सिलाई कर दिए हैं चारों साइड से और इसको अब पलट देना है। तो पलटने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। अभी हम इसमें पाइपिंग लगा देंगे। ये जो ऊपर के साइड है इसमें इसमें सभी तरफ पाइपिंग लगा देना है। पाइपिंग लगाने के लिए किसी भी पट्टी को आप ले सकते हैं और उसे एक बार सिलाई कर देना, उसके बाद उसको पलट देना है। फिर ऊपर से एक सिलाई दे देंगे तो ये हमारा पाइपिंग हो जाएगा। अभी हमने यहाँ पे पाइपिंग कर लिया है हमारा। और पाइपिंग करने के बाद जो ये कोने का साइड है, यहाँ से ऊपर से आप आधा इंच के बराबर एक सिलाई लगा देना है। ऐसे चारों साइड में आधा आधा इंच के हिसाब से सिलाई लगा देना है। और ये सामने के साइड जो खुला हिस्सा है उसमें हम जो भी कपड़ा रखेंगे वो हमें दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसमें साड़ियाँ रखी हूँ, तो इसमें आठ या दस साड़ी हमारा आराम से आ जाएगा। या फिर आप चाहें तो पैंट या शर्ट भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जीन्स पैंट उस शर्ट को भी रखी हूँ। तो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।